हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल study chamber पर। दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं number system में यूनिट डिजिट पर। unit digit ka concept देखते हैं। एक छोटा सा टॉपिक है, दो तीन कंसेप्ट में इसको ख़त्म कर देंगे। देखिए, यूनिट डिजिट में कंसेप्ट वन कह रहा है, इसमें फोकस ओनली unit digit पर होता है। फर्स्ट कंसेप्ट क्या कर रहा है, हम जितना भी फोकस करेंगे, अपना फोकस रखेंगे केवल unit digit पर रखेंगे। दूसरा कंसेप्ट कर रहा है, अगर किसी भी गुना में इकाई अंक पाँच आ जाए और किसी भी सम संख्या से गुना हो जाए तो unit digit हमेशा क्या होता है, जीरो हो जाता है। तीसरा कंसेप्ट कह रहा है, अगर किसी भी गुना में कोई भी संख्या का unit digit पाँच आ जाए और सारी संख्या का unit digit विषम संख्या हो तो उसका unit digit हमेशा क्या होगा, पाँच होगा। आइए देखते हैं, इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। देखिए, इसमें फोकस ओनली unit digit पर होता है। unit digit का मतलब देखिए, इसमें हम रख देंगे 205 गुना तेरह गुना पंद्रह, एक संख्या हम ले लिए। इसमें जो हम फोकस रखेंगे केवल और केवल unit digit पर। देखिए, ये पाँच हो गया इसका unit digit, ये तीन है और इसका पाँच है, तो यहाँ से गुना करेंगे पंद्रह, फिर इसमें unit digit पर फोकस रखेंगे। अब पहले से क्या है, पाँच है, फिर इसमें गुना करेंगे तो क्या हो गया, पच्चीस, फिर unit digit में फोकस रखेंगे तो आंसर क्या हो गया, यही पाँच आंसर हो गया। अगला कंसेप्ट कर रहा है, अगर किसी भी गुना में इकाई अंक पाँच आ जाए और किसी सम संख्या से गुना हो जाए तो unit digit हमेशा क्या होता है, जीरो हो जाता है। किसी भी गुना में इकाई अंक पाँच आ जाए, जैसे हम गुना लेते हैं, मान लीजिए दो सौ पंद्रह गुना बारह गुना चौबीस ले लेते हैं, जोड़ पंद्रह ले लेते हैं। करें अगर किसी भी गुना में इकाई अंक पाँच आ जाए और किसी भी सम संख्या से गुना हो जाए तो unit digit हमेशा क्या होगा, जीरो हो जाता है। देखिए यहाँ पर पाँच आ गया unit digit और इस सम संख्या से गुना है, तो इसका unit digit हमेशा क्या होगा, जीरो हो जाएगा। जीरो होगा प्लस इसमें पंद्रह है तो unit digit unit digit क्या हो गया, पाँच यहाँ से हो जाएगा। अब अगला कंसेप्ट कर रहा है, किसी भी गुना में कोई भी संख्या का unit digit पाँच आ जाए, मान लेते हैं हम पंद्रह ले लेते हैं गुना, और सारी संख्या का unit digit विषम संख्या हो तो उसका unit digit हमेशा पाँच होता है।
देखिए unit digit पाँच आ गया, और भी संख्या का क्या है, unit digit ऑड नंबर है, तो इसका हमेशा unit digit क्या होगा, पाँच होगा, हमेशा पाँच होगा। इधर कुछ भी आए उससे मतलब नहीं है, यहाँ पाँच होगा ही होगा unit digit. ठीक है, देख लेते हैं। देखिए पाँच तीन पंद्रह, यहाँ पाँच हुआ, फिर इसको लेते हैं सात पाँच पैंतीस, पाँच हुआ, फिर इसको लेते हैं नौ पाँच पैंतालीस, unit digit पाँच हुआ, और फिर पाँच लेंगे तो पचास पच्चीस, unit digit क्या हो गया, पाँच हो गया। तो ये तीन कंसेप्ट हम देखें, इस पे आधारित क्वेश्चन को देख लेते हैं, उसके बाद एक दो कंसेप्ट और है और unit digit आपका ख़त्म हो जाएगा। तो आइए इसके एग्जाम्पल को देखते हैं। देखिए दोस्तों, अभी हम लोग जो तीन कंसेप्ट पढ़े हैं उसका एग्जाम्पल देखते हैं। एग्जाम्पल देखेंगे तो कंसेप्ट और अच्छा से क्लियर हो जाएगा। देखिए पहला कंसेप्ट क्या था, unit digit ka question करते समय हमेशा फोकस जो रखना है हमेशा unit digit पर रखना है, जो भी फोकस रखना है हमेशा unit digit पर रखना है। तो unit digit का हम क्वेश्चन कर रहे हैं तो जो फोकस रखेंगे केवल और केवल unit digit पर रखेंगे। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, देखिए आठ सात छप्पन, फोकस unit digit पर, फिर छः छः का छत्तीस, फोकस unit digit पर, फिर आठ छः के अड़तालीस, फोकस क्या होगा unit digit पर, इकाई अंक यहाँ से क्या हो गया आठ। अब अगला सवाल को देखते हैं। देखिए गुना में क्या है, सात सात आठ, बाकी इधर प्लस है, तो फोकस हम unit digit पर रखेंगे। देखिए आठ सात छप्पन, फोकस unit digit पर, सात छक्का बयालीस, फोकस unit digit पर। अब इस सात और ये दो नौ, नौ और आठ सत्रह, फोकस unit digit पर। यहाँ से इकाई अंक क्या आ गया सात। अब देखिए क्वेश्चन नंबर तीसरा को देखते हैं, आठ पाँच दो सात आठ। हम दूसरा कंसेप्ट पढ़े थे, अगर किसी गुणा में unit digit किसी संख्या का unit digit पाँच आ जाए और उसमें सम संख्या से गुना हो जाए तो unit digit क्या होता है, जीरो। देखिए इकाई अंक पाँच आ गया यहाँ unit digit, और unit digit सम संख्या से गुना हो गया तो इसका क्या होगा, unit digit जीरो होता है। देख लेते हैं चेक करके, आठ सात छप्पन, छः दूना बारह, पाँच दूना दस, जीरो दस आठ अस्सी।
तो हमको दिमाग लगाना है, ऐसे पूरे करना नहीं है, हम चेक करके आपको दिखाएं कि जीरो होता है। हमको ये दिमाग लगाना है कि अगर गुना में पाँच आ गया, किसी भी संख्या का unit digit पाँच आ गया और दूसरा कोई सम संख्या से गुना हो गया तो उसका unit digit जीरो होगा, डायरेक्ट लिख देना है। अब देखते हैं चौथा को। देखिए unit digit इसमें पाँच आ गया। तीसरा कंसेप्ट देखे थे, अगर किसी भी गुना में किसी भी संख्या का unit digit पाँच आ जाए और बाकी ऑड नंबर से गुना हो जाए तो हमेशा unit digit क्या होता है, पाँच होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, पाँच। देख लेते हैं चेक करके, सही है। आपको चेक नहीं करना है एग्जाम में, खाली कंसेप्ट लगाना है और आंसर लिख देना है। तो हम आपको चेक करके यहाँ दिखा देते हैं। देखिए सात पाँचे पैंतीस, नौ पाँचे पैंतालीस, पाँच पाँच तिहाई पंद्रह। देखिए unit digit पाँच आ गया यहाँ से। अब देखिए क्वेश्चन नंबर पाँच को देखते हैं। यहाँ क्या है, unit digit पाँच है और बाकी ये ऑड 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 सम, सम संख्या आ गया तो क्या होगा, जीरो। ठीक है, एक दो चेक करके दिखा दिए हैं, इसको चेक नहीं करेंगे। आपको देखना है कंसेप्ट में unit digit पाँच और एक सम संख्या से गुना हो गया तो इसका क्या होगा, unit digit जीरो। देखिए यहाँ से देखते हैं छः पाँच ग्यारह, ग्यारह और एक बारह प्लस, अब इधर देखते हैं आठ एक एक, unit digit क्या होगा, आठ छः का अड़तालीस और एक, तो यहाँ से आठ ही होगा, तो इधर आठ जोड़ देंगे, आठ और दो दस, unit digit यहाँ से क्या हो गया, जीरो इसका। चलिए अब अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं और अगला कंसेप्ट भी समझते हैं। देखिए दोस्तों इस क्वेश्चन को हम लोग इसमें क्या करना है, unit digit बताना है क्या होगा। देखिए वन गुना टू गुना तीन गुना चार गुना पाँच गुना छः गुना सात, ऐसे डॉट डॉट करके कितना तक दिया है, सौ तक गुना दिया है। इसको हम क्या लिख सकते हैं, सौ तक दिया है तो इसको, इसका मतलब फैक्टोरियल सौ होता है। ठीक है, इसको हम फैक्टोरियल सौ भी लिख सकते हैं। फैक्टोरियल सौ का मतलब भी यही होता है। तो इस टाइप का गुना जब आ जाता है तो इसका unit digit हमेशा क्या होता है, जीरो होता है। आप कहेंगे क्यों सर जी क्यों जीरो होता है, तो इसमें देख लीजिए दो भी आ रहा है और पाँच भी आ रहा है। हम बताए थे कि किसी भी गुना में अगर पाँच आ रहा हो और उसका गुना किसी सम संख्या से हो जाए तो उसका unit digit हमेशा क्या होता है, जीरो हो जाता है। इसका जैसे ही गुना होगा पाँच और दो का तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। फैक्टोरियल सौ का मान भी जीरो होता है, फैक्टोरियल दस का मान भी जीरो होता है, क्योंकि इसमें भी दो और पाँच आ रहा है। अब देखिए तो क्वेश्चन नंबर इसको देखते हैं। एक से लेकर दस तक गुना किया है, नीचे क्या लिख दिया है, सौ लिख दिया है, तो इसका unit digit क्या होगा। देखिए पाँच गुना दो करेंगे तो दस और इधर दस से गुना है तो ये क्या बना दिया, सौ बना दिया। या नीचे क्या है, सौ है, तो इस सौ और इस सौ को काट देगा, ऊपर के दो जीरो नीचे के दो जीरो को काट देगा। अब जो बच गया संख्या उसका हम unit digit निकाल लेंगे। देखिए यहाँ से नौ गुणे आठ करेंगे बहत्तर, यहाँ से दो लेंगे सात दूना का चौदह, यहाँ से चार लेंगे छः चौका चौबीस, चौबीस हुआ तो अब चार को लेंगे, चार चौका सोलह, छः और फिर इसमें छः तिरी अठारह, आठ, दो को नहीं लेना है एक को लेना है, तो अठारह गुणे एक करेंगे तो अठारह ही होगा। unit digit इसका क्या हो गया, आठ हो गया। देखिए अब अगला सवाल कह रहा है सभी प्राइम नंबर के मल्टीप्लिकेशन का unit digit क्या होगा। प्राइम नंबर जो खुद से कटे बाकी किसी अन्य संख्या से न कटे उसको क्या बोलते हैं, प्राइम नंबर बोलते हैं। दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह ऐसे होता है। तो बोल रहा है सभी प्राइम नंबर के मल्टीप्लिकेशन का unit digit क्या होगा। तो जैसे ही पाँच और दो आता है गुना में क्या बना देता है, जीरो। तो इसका unit digit क्या होगा, जीरो। देखिए दोस्तों इस सवाल को कह रहा है कि सभी विषम प्राइम नंबर यानी सभी ऑड प्राइम नंबर के मल्टीप्लिकेशन का unit digit क्या होगा। पहले तो प्राइम नंबर कहते किसको है, देखिए प्राइम नंबर दो, तीन, पाँच होगा, सात होगा, ग्यारह होगा, तेरह होगा, सत्रह होगा, ऐसे। मतलब जो संख्या सिर्फ और सिर्फ सेल्फ से कटे उसको क्या बोलते हैं, प्राइम नंबर बोलते हैं। तो हमको क्या बताना है, ऑड प्राइम नंबर। इसमें देखिए तो सबसे छोटा प्राइम नंबर दो है और ये क्या है, इकलौता इवन प्राइम नंबर है, इवन प्राइम नंबर है, इकलौता इवन प्राइम नंबर है। लेकिन हमसे क्या पूछ रहा है, ऑड प्राइम नंबर, तो इसको हटा देंगे।
बाकी बचा तो इसको आपस में मल्टी करेंगे तो हम रूल क्या बताए हैं, अगर किसी भी गुना में पाँच आ जाए और बाकी नंबर और रहे तो यूनिट डिजिट हमेशा क्या होता है, पाँच होता है। इसका यूनिट डिजिट क्या होगा, पाँच होगा। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग चलते हैं। देखिए दोस्तों, इस क्वेश्चन का क्या बताना है, unit digit बताना है। एक तीन पाँच सात नौ ग्यारह तेरह पंद्रह सत्रह उन्नीस डॉट डॉट निन्यानवे गुने एक सौ एक, मतलब जितना भी ये गुना दिया है किसका है, ऑड नंबर का है। यदि कंसेप्ट नंबर थ्री में क्या बताए थे कि जब किसी भी गुना में पाँच आ जाए और बाकी का unit digit ऑड रहे तो पूरा संख्या का unit digit क्या होता है, पाँच होता है। इसका unit digit क्या हो गया, पाँच हो गया, क्योंकि एक पाँच है और बाकी विषम संख्या है, तो पाँच में विषम संख्या को गुणा करेंगे तो हमेशा पाँच ही होता है। तो चलिए अगले कंसेप्ट की ओर हम लोग चलते हैं। देखिए दोस्तों, अगला कंसेप्ट समझने से पहले आपके सामने मैं एक क्वेश्चन लेके आया हूँ, ताकि जब हम कंसेप्ट को समझेंगे तो समझने में और आसानी होगी। देखिए, कह रहा है संतावन पर पावर पैंतालीस का unit digit क्या होगा। तो आज तक हम लोग क्या करते आए हैं, संतावन पर पावर पैंतालीस है तो इसमें चार से भागा देते हैं, तो ग्यारह चौका चौवालीस हो गया, क्या बचा, एक बचा। ठीक है, तो संतावन पर पावर एक बचा, इसका unit digit क्या होगा, सात होगा। आज तक हम लोग यही करते आए हैं और यही सत्य भी है। तो अब समझते हैं कि हम लोग ऐसा क्यों करते हैं। तो बनाने का बिल्कुल तरीका सही है, लेकिन समझ लेते हैं कि ऐसा क्यों करते हैं। देखिए, कंसेप्ट चार को समझते हैं कि ऐसा हम लोग करते हैं तो क्यों करते हैं। देखिए, जीरो एक पाँच छः ये स्थिर रहता है, जीरो एक पाँच छः स्थिर रहता है। इसका मतलब क्या हुआ, अभी हम जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो आप समझ जाइएगा। कंसेप्ट में लिखते जाइए, कंसेप्ट नंबर चार में लिखिए कि जीरो एक पाँच छः स्थिर रहता है। उसके बाद देखिए दो तीन सात और आठ, ये क्या करता है, चार बार के बाद रिपीट करता है। चार बार के बाद क्या करता है? रिपीट करता है। आप कहेंगे सर जी लिखवा क्या रहे हैं, जीरो एक पाँच छः स्थिर रहता है, दो तीन सात आठ, चार बार के बाद रिपीट करता है, हमको कुछ समझ में नहीं आ रहा है। थोड़ा धैर्य बनाए रखिए, सब समझ में आ जाएगा। देखिए अब बच्चा चार और नौ ये क्या करता है, ये दो बार के बाद बाद रिपीट करता है। ये तीन कंसेप्ट है। कंसेप्ट नंबर चार में ये तीन पॉइंट है। अगर इसको समझ गए तो unit digit यहीं से आपका क्या होगा, ख़त्म हो जाएगा। देखिए ये चार बार के बाद रिपीट करता है, ये दो बार के बाद रिपीट करता है और ये स्थिर रहता है। इसका मतलब क्या हुआ, इसको समझने के लिए हम यहाँ आते हैं। देखिए दो पर पावर वन करेंगे तो क्या होगा, दो, दो पर पावर दो करेंगे तो क्या होगा, चार, दो पर पावर तीन करेंगे तो आठ, दो पर पावर चार करेंगे तो सोलह, दो पर पावर पाँच करेंगे तो बत्तीस। देखिए यहाँ से यहाँ आए, एक दो तीन चार, जैसे ही चार बार के बाद हुआ तो पांचवा बार में क्या हो गया, रिपीट हो गया, चार बार के बाद रिपीट हो गया। तो चार बार के बाद रिपीट करता है, इसका मतलब ये हुआ। तो <clears throat> इसका कंसेप्ट अब हम सवाल बनाएंगे तो कैसे लगाएंगे, तो देखिए संतावन पर पावर क्या था, पैंतालीस था, unit digit क्या था, सात था। हम यहाँ क्या लिखे हैं, दो तीन सात, सात और आठ। यहाँ जो unit digit सात था इसमें सात आ रहा है, तो क्या लिखें, चार बार के बाद रिपीट करता है, इसलिए इसका जो पावर है इसमें चार से हम भाग देते हैं, चार से भाग देते हैं तो यहाँ पावर वन शेष बच गया। तो unit digit में तो यूनिट जो रिमेनिंग बचता है उसी का बात तो करते हैं, तो सात लिए हैं तो यहाँ से unit digit सात हो गया। तो अब यहाँ से आपको करना क्या है, किसी भी संख्या पर पावर कुछ भी रहे, इस चीज़ को कंसेप्ट ध्यान में रख के पावर में हम लोग भागा देते हैं। अब देखिए चार और नौ का देखते हैं, चार पर पावर एक लिखेंगे तो चार, चार पर पावर दो लिखेंगे तो सोलह, चार पर पावर तीन लिखेंगे तो चौंसठ। यहाँ से यहाँ दो बार हुआ और क्या हो गया, दो बार के बाद रिपीट हो गया। तो इसका मतलब अभी जो ये बताएं वही हुआ, ये दो बार के बाद रिपीट करता है और जीरो और एक पाँच छः क्या रहता है, स्थिर रहता है। बस unit digit ka concept आपका क्या हो गया, ख़त्म हो गया। अब चलिए हम लोग सवाल की ओर चलते हैं और लाजवाब लाजवाब सवाल करते हैं और आज unit digit ka concept को ख़त्म करते हैं। देखिए दोस्तों, इसमें unit digit बताना है। क्या बताना है, unit digit, इकाई अंक। तो दो तीन सात आठ हम क्या बताते हैं, चार बार के बाद रिपीट करता है। दो तीन सात और आठ क्या करता है, चार बार के बाद रिपीट करता है, यही हम बताए थे। देखिए इसका तो कुछ मतलब नहीं है, हम लोग को मेन फोकस कहाँ रखना है, unit digit पर। तो unit digit पर मेन फोकस रखना है। यहाँ है क्या, तीन है, दो तीन सात आठ चार बार के बाद रिपीट करता है तो इसमें चार से भाग देंगे, यहाँ से शेष क्या आ जाएगा, देखिए चार दूना का आठ एक बच्चा, चार चौका सोलह दो बचा, और चार से फिर भाग देंगे तो चार पाँच बीस, क्या बचा, एक बचा, तो तीन पर पावर एक क्या हो गया, तीन हो गया unit digit. अब इसका देखिए इसमें यहाँ भी तीन है, दो तीन सात आठ चार बार के बाद रिपीट करता है, चार से भाग देंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ तो कट गया, चार तीन बारह। जब पावर पूरा पूरा कट जाता है तब क्या करते हैं, जिस संख्या से हम भाग देते हैं उसी को पावर में रख लेते हैं। जब पावर पूरा पूरा कट गया तो हम जिस संख्या से भाग देते हैं ना उसी को पावर में रख लेते हैं। तो यहाँ देखिए चार है, ये बारह जो है चार से तीन बार में कट गया है पूरा पूरा, तो हम पावर क्या रखेंगे, जिससे भागते हैं वही रख लेंगे। तो यहाँ क्या हो जाएगा, तीन पर पावर चार का मतलब इक्यासी होता है, तो यहाँ unit digit क्या हो गया, वन। अब देखिए इसको हम क्या बताए थे, तो जीरो एक पाँच छः क्या रहता है, स्थिर रहता है। इसका तो कुछ मतलब नहीं है, मेन फोकस unit digit पर। यहाँ छः है तो जीरो एक पाँच छः क्या रहता है, स्थिर रहता है। तो ये क्या रहेगा, स्थिर रहेगा, नहीं बदलेगा। unit digit यहाँ क्या हो गया, छः हो गया। चार और नौ दो बार के बाद रिपीट करता है तो इसमें दो से भाग देंगे, दो से भाग देंगे तो क्या बचेगा, एक, चार पर पावर एक बराबर चार, यहाँ से आंसर आ गया। ये unit digit ka concept था दोस्तों। अभी हम देखें इस सवाल का आंसर तीन निकल के आया, इसका इक्यासी, तो unit digit एक हो गया, यहाँ से छः और यहाँ से चार। तो आइए और सवाल बनाते हैं और कंसेप्ट को और क्लियर करते हैं। देखिए दोस्तों इस सवाल को, इसमें आपको unit digit बताना है कि unit digit क्या होगा, unit digit बताना है क्या होगा। तो इसको देखिए सॉल्व करते हैं। देखिए जीरो एक पाँच छः स्थिर रहता है, पावर कुछ भी हो छः है तो क्या रहेगा, स्थिर रहेगा। यहाँ भी पाँच है तो जीरो एक पाँच छः स्थिर रहता है, पावर चाहे कुछ भी हो। यहाँ क्या है देखिए सात है, दो तीन सात आठ चार बार के बाद रिपीट करता है, तो इसमें क्या करेंगे, चार से भाग देंगे तो चार दूना का क्या हो जाएगा आठ बच्चा एक, चार चौका सोलह, दो चार छक्का चौबीस। यहाँ से पावर क्या बच जा रहा है एक, सात पर पावर एक करेंगे तो क्या होगा, सात होगा।
अब इसका मतलब क्या हुआ, देखिए छः पाँच ग्यारह और सात अठारह, यहाँ से तो unit digit आठ आ गया, लेकिन बीच में यहाँ क्या है, मल्टी है। अब इसको देखते हैं, चार और नौ दो बार के बाद रिपीट करता है तो दो से भाग देंगे, यहाँ दो से भाग देंगे तो ये पाँच, दो से भाग देंगे तो पाँच बार में ये ख़त्म हो जाएगा, दो एक कायम दो, यहाँ एक बचेगा और दो नवा अठारह। जब भाग देते हैं और संख्या पूरी तरह से कट जाती है तो पावर क्या लेते हैं, जिससे भाग दिए हैं वही पावर हो जाता है, तो नौ पर पावर दो हो जाएगा, तो यहाँ से क्या आ गया इक्यासी, unit digit वन गुना। अब इसको करते हैं, दो तीन सात आठ चार बार के बाद रिपीट करता है तो इसमें क्या करेंगे, चार से भाग देंगे, चार दूना का आठ, दो बच्चा, चार पाँच बीस, तीन बच्चा, चार नौ छत्तीस, यहाँ तीन बचा तो दो है पावर तीन कर देंगे क्या हो जाएगा आठ गुना। इसको देखते हैं, चार और नौ क्या करता है, दो बार के बाद रिपीट करता है, तो इसमें दो से भाग देंगे तो एक कट जाएगा, ये भी कट जाएगा, दो दूना का चार, चार पर पावर एक होगा, यानी यहाँ से क्या आ जाएगा चार आ जाएगा। तो अब देखते हैं इसको गुणा करके, आठ चौका बत्तीस, बत्तीस में एक का गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा बत्तीस, यहाँ से दो और यहाँ से आठ, इसको गुना है कर देंगे तो आठ दूना का क्या हो जाएगा सोलह, यहाँ से unit digit क्या आ गया छः। चलिए अगले सवाल की ओर हम लोग चलते हैं। देखिए दोस्तों इसको, इसमें क्या है कि सिक्सटी वन है, सेवन पे पावर फोर है, नाइन पे पावर थ्री, सभी क्या है माइनस में है और कह रहा है unit digit क्या होगा। तो देखिए यहाँ से तो unit digit क्या आ जाएगा वन आ जाएगा, क्योंकि जीरो एक पाँच छः स्थिर रहता है, माइनस सात पे पावर चार है तो दो तीन सात आठ चार बार के बाद रिपीट करता है, इसमें चार से भाग देंगे। जब पावर कट जाता है तो जिस संख्या से भाग देते हैं वो उसी को पावर रख लेते हैं। सात पे पावर चार रखेंगे तो क्या होगा, सात पे पावर चार रखेंगे तो इसका वैल्यू आ जाएगा चौबीस सौ एक, तो फिर यहाँ unit digit एक आ गया। अगर नौ पर पावर तीन है चार और नौ दो बार के बाद रिपीट करता है तो इसमें दो से भाग देंगे तो नौ पर पावर क्या होगा, एक, तो यहाँ से आ जाएगा नौ। अब क्या हो गया ये वन माइनस दस, तो इस तरह लफड़ा हो गया, एक में से दस घटेगा नहीं। तो देखिए इधर कुछ भी संख्या हम मान लेंगे और इसमें से एक कैरी ले लेंगे तो ये क्या हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह में से दस गया वन, इसका unit digit क्या होगा, वन हो जाएगा। पाँच सौ तिहत्तर पर पावर क्या दिया है, फोर्टी फाइव, तो दो तीन सात आठ चार बार के बाद रिपीट करता है, इसमें चार से भाग देंगे तो ग्यारह से चौवालीस पावर वन हो जाएगा। तो unit digit यहाँ से क्या निकल के आएगा, तीन, और बीच में क्या है प्लस है और इधर टू है तो क्या हो जाएगा unit digit फाइव। आंसर हो गया। देखिए इसको चार, यहाँ भी चार है, तो चार और नौ दो बार के बाद रिपीट करता है, तो इसमें दो से भाग देंगे ये हो जाएगा, ये पूरा पूरा क्या हो जाएगा, कट जाएगा। दो एक एम दो, दो आठ सोलह एक, दो छः का बारह। तो जब पूरा पूरा पावर कट जाता है तो जिस संख्या से हम भाग देते हैं उसी को पावर मान लेते हैं। यहाँ दो से भाग दिए हैं तो दो ले लेंगे। देखिए इसमें भी अगर हम दो से भाग देते हैं तो यहाँ से क्या आ जाएगा, एक बचेगा। तो यहाँ क्या हो गया, चार का स्क्वायर सोलह और प्लस चार बीस, unit digit यहाँ से क्या हो गया, जीरो। तो हम सभी टाइप के सवाल दोस्तों यूनिट डिजिट में आपको करा दिए। तो अब unit digit ke concept को यहीं ख़त्म करते हैं।